नमस्कार दोस्तों, लक्ष्य Prakash में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल से purani email id को आप डिलीट kaise कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने मोबाइल से purani email id, purani gmail id को अगर आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो तो गाइस किस तरीके से आप जो है purani email id को डिलीट कर सकते हो। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो गाइस अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके सबसे पहले तो साथ में बेल आइकन को प्रेस करके आपको ऑल पर सेट कर लीजिए। इससे आने वाली हमारी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अपनी gmail id को डिलीट करने के लिए सबसे पहले तो गाइस आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल में उस आईडी को लॉगिन करना होगा जिस भी purani email id को आप डिलीट करना चाहते हो। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले जीमेल एप्लीकेशन में जाना है। जीमेल एप्लीकेशन में आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे मोबाइल में ऑलरेडी वो पुरानी आईडी लॉगिन है जिसे मुझे जो है डिलीट करना है, वो जो है अभी कुछ काम की नहीं है। तो यहाँ पर इस आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको अपने आपके मोबाइल में जितनी भी ईमेल आईडी लॉगिन होगी वो सभी ईमेल आईडी आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको जो भी काम की ईमेल आईडी नहीं है, जिस purani email id को आप डिलीट करना चाहते हो यहाँ से आप उसे सेलेक्ट कर सकते हो। लेकिन गाइस लेकिन गाइस अगर आपके मोबाइल में वो purani email id लॉगिन नहीं है तो सबसे पहले तो आपको उस आईडी को लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पर आपको लॉगिन करने के लिए आपको जो है ऐड अनदर अकाउंट पर क्लिक करना है। इसके बाद गूगल ऑप्शन पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपने कोई लॉक डाला तो उसे डाल देने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको साइन इन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको उस ईमेल आईडी को डालना है, जिस भी ईमेल आईडी को आपको डिलीट करना है जो को आपके काम की नहीं है। तो उस ईमेल आईडी को डालने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना और इसके बाद आपको पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। और अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है उस आईडी का पासवर्ड पता है तो आप डाल सकते हो और उसके बाद आपका आईडी लॉगिन हो जाएगा। लेकिन अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो आपको फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा और फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके आप अपने पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हो। और अगर आपको नहीं पता है कि ईमेल आईडी का पासवर्ड kaise फॉरगेट करते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, उसे देखकर आप अपने पासवर्ड को भी फॉरगेट कर सकते हो। तो फिलहाल जो है मेरे मोबाइल में ऑलरेडी आईडी लॉगिन है। अगर आपके मोबाइल में भी आईडी जो है ऑलरेडी लॉगिन है तो बड़ी आसानी से आप डिलीट कर पाओगे। अगर नहीं है तो कुछ इस तरीके से आपको आईडी को लॉगिन कर लेना है। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो मैं अपने मोबाइल से यहाँ पर जो है इस वाली आईडी को यहाँ पर डिलीट करना चाहता हूँ, क्योंकि ये आईडी मेरे कुछ काम की नहीं है, ऐसे ही मोबाइल में पड़ी है तो मैं इसे डिलीट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले उस आईडी को सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको यहाँ पर साइड में थ्री डॉट थ्री लाइन पर आपको क्लिक करना और यहाँ पर सबसे नीचे आपको जो है हेल्प एंड फीडबैक ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे इसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से हेल्प सेक्शन यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो आपको नीचे की ओर आना है, यहाँ पर आपको इस तरीके से स्क्रॉल करना और यहाँ पर थर्ड वाले स्टेप में आप देख सकते हो डिलीट योर अकाउंट का ऑप्शन मिल रहा है। तो आपको यहाँ पर data privacy section of your Google account इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। गूगल क्रोम को सेलेक्ट कर लेना है।
और इसके बाद यहाँ पर न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर गाइज आपको डेटा एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पर अगर आपने अपना आईडी को लॉगिन नहीं कराया तो यहाँ पर आपको अपनी आईडी को लॉगिन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप अपनी email id तो आपकी ऑलरेडी सिलेक्टेड रहेगी और यहाँ पर अपना पासवर्ड डालने के बाद आपको अपनी आईडी को यहाँ पर लॉगिन कर लेना है, क्योंकि यह यहाँ पर इस स्टेप पर भी आपको अपनी आईडी को लॉगिन करने का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पर आपको अपनी आईडी को पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन कर लेना है। और इसके बाद गाइज आपको नीचे की ओर आना और यहाँ पर आपको डिलीट अकाउंट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, जैसे आप नीचे की ओर स्क्रॉल करोगे इसके बाद यहाँ पर आपको डिलीट योर गूगल अकाउंट का ऑप्शन शो हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो मोर ऑप्शन में आपको जो डिलीट योर गूगल अकाउंट पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे इसके बाद यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डालने का ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पर आपकी आईडी का जो भी पासवर्ड है वो यहाँ पर आपको पासवर्ड डाल देना है। और अगर आपको पासवर्ड नहीं पता तो फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके यहाँ से अपने पासवर्ड को फॉरगेट भी कर सकते हो। पासवर्ड डालने के बाद सिंपली आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। सो गाइज मैंने यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल दिया। इसके बाद गाइज आपको नीचे की ओर आना है और यहाँ पर आपको इन दोनों ऑप्शन को टिक कर लेना और यहाँ पर आपको डिलीट अकाउंट पर आपको क्लिक करना है। जैसे गाइज आप डिलीट अकाउंट पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपकी जो है आईडी यहाँ पर लॉग आउट हो जाएगी। लॉग आउट मीन्स यहाँ पर परमानेंटली डिलीट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाली मेरी जो है आईडी यहाँ पर परमानेंटली डिलीट हो चुकी है। और इसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो अभी मेरे मोबाइल से जो है मेरे मैंने जो भी email id सेलेक्ट करी थी वो जो है यहाँ पर डिलीट हो चुकी है। तो गाइज़ कुछ इस तरीके से आप अपनी email id, purani email id को आप जो है बड़ी आसानी से इस तरीके से आप परमानेंटली डिलीट कर सकते हो। तो गाइज़ कैसा लगा ये वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।